हत्या में रंगे हैं कि खड़े हो जाएं जिन्होंने 800 किसानों की जान ले ली। किसानों का हक दो, एमएसपी का दाम दो, किसानों को उनके पैरों पर खड़ा करो, किसानों के कर्जे माफ करो। जिस तरह 77 में इंदिरा जी के खिलाफ, इमरजेंसी के खिलाफ एक आंदोलन में सब लोग जुटे थे, आज वही इमरजेंसी कहीं ना कहीं है, वरना देश का हाल बहुत बुरा हो जाएगा। देश बचाने की जो लड़ाई आप लड़ रहे हैं, लोकतंत्र बचाने की लड़ाई जो आप लड़ रहे हैं, लोकदल पूरी तरह आपके साथ है। आज किसानों की लड़ाई में आपके साथ है। हम चाहते हैं कि देश में बदलाव हो।
4PM news network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं क्षितिजकांत। uttar pradesh की राजनीति की बात करें तो इस समय जबरदस्त हलचल है और अगर बात करें संसद भवन की तो संसद भवन पहुंचने का रास्ता uttar pradesh से होकर के गुजरता है। ये सभी जानते हो, प्रधानमंत्री की जो कुर्सी है वहां तक पहुंचने का रास्ता uttar pradesh और बिहार से होकर गुजरता है। अगर मैं बात करूं बीते समय में तो इंडिया गठबंधन में लगातार जबरदस्त खलबली मची रही है। बिहार की बात करें तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इंडिया अलायंस के साथ अपना गठबंधन तोड़ दिया। uttar pradesh की बात करें तो आपने देखा आरएलडी यानी राष्ट्रीय लोकदल ने किस तरीके से इंडिया गठबंधन के साथ अपना गठबंधन तोड़ा और एनडीए के साथ जाने की जिस तरीके से बात हुई आप सभी ने देखा। और सबसे बड़ी बात ये, एक बयान वायरल होता है, मैं चवन्नी थोड़े ना हूं जो पलट जाऊंगा, लेकिन चवन्नी पलटती है और आपने देखा जयंत चौधरी किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने की बात करने लगते हैं। आप देख रहे हैं लगातार भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो चल रही है उसको लेकर के भी तमाम सारी चर्चाएं पूरे देश भर में होती है। और जब uttar pradesh में आती है भारत जोड़ो न्याय यात्रा rahul gandhi के साथ, आपने देखा होगा Akhileshyadav ने मंच साझा किया, लेकिन उसी बीच में एक बात जयराम रमेश भी कहते हैं। जयराम रमेश कहते हैं कि असली लोकदल जो है वो हमारे साथ है, जो नकली लोकदल है उसने इंडिया गठबंधन को छोड़ दिया है। और असली लोकदल की अगर जो बात जो जयराम रमेश कर रहे थे, जो तस्वीरें आपने जो देखी वो चौधरी सुनील सिंह की थी और चौधरी सुनील सिंह हमारे साथ हैं, इंडिया अलायंस के साथ गठबंधन कर लिया है। क्या कुछ चर्चाएं हैं इस समय?
देखिए, जो बिल्कुल चर्चा सही है। आज जिस तरह से एक व्यक्ति पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी और लोकतंत्र बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं rahul gandhi, और जिस तरह से samajwadiparty भी उनके साथ है, और बड़ा अजीब सा शर्म की बात लगी कि चार-चार इंडिया गठबंधन की बैठक करने के बाद और इतना जब अखिलेश जी ने उनको राज्यसभा भी भेजा और राज्यसभा के अलावा उनके 8 विधायक जिताए, नवा विधायक भी गठबंधन में चुनाव के बाद जीता, मात्र 9 विधायकों के ऊपर उनको राज्यसभा भेजा। लेकिन वो जिस तरह से सत्ता कह लें, सत्ता का लालच कह लें या एक प्रवृत्ति कह लें, जिस तरह से वो चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन को छोड़ के भारतीय जनता पार्टी के साथ गए, तो कहीं ना कहीं उन्होंने किसानों के साथ, उन किसानों के साथ जो आप बॉर्डर पे लड़ रहे हैं, जिस तरह से ऐसा लग रहा है शंभू बॉर्डर पे कि भारत पाकिस्तान का बॉर्डर लड़ रहा हो, जिस तरह से किसानों के मुद्दों पे आप, जो देश में 800 से ज़्यादा किसानों की जान लेने वाले लोग हैं, आप उनके साथ जाके खड़े हो गए। तो ऐसे समय में लोकदल का कर्तव्य था कि लोकदल ने कहा कि हम इंडिया गठबंधन के साथ हैं, हम आज देश को बचाने को, आज लोकतंत्र बचाने को, आज देश में उस मुद्दों की लड़ाई लड़ने को जहां संवैधानिक संस्थाएं खतरे में हो, आज लोकदल पूरी तरह से इंडिया गठबंधन के साथ है। और लोकदल एक राष्ट्रीय दल रहा है। लोकदल कोई राष्ट्रीय लोकदल नहीं है, नकली लोकदल जिसकी बात जयराम जी ने कही, ये कोई नकली लोकदल नहीं है दो चार सीटों वाला, ये वो लोकदल है जो चौधरी चरण सिंह जी ने बनाया था, ये वो लोकदल है जिसकी जो एक राष्ट्रीय दल रहता था। आज हरियाणा में देवीलाल जी, उड़ीसा में बीजू पटनायक जी, बिहार में नीतीश जी, लालू जी और शरद यादव जी, और यहाँ तक कि कर्पूरी ठाकुर जी सबसे पहले मुख्यमंत्री अगर बनाए गए थे तो इसी लोकदल से बनाए गए थे। uttar pradesh में मुलायम सिंह यादव भी थे, वो इसी भी लोकदल से थे। तो लोकदल एक देश का राष्ट्रीय दल रहा है और आज वो लोकदल इंडिया गठबंधन से कहता है कि देश बचाने की जो लड़ाई आप लड़ रहे हैं, लोकतंत्र बचाने की लड़ाई जो आप लड़ रहे हैं, लोकदल पूरी तरह आपके साथ है। आज किसानों की लड़ाई में आपके साथ है। हम चाहते हैं कि देश में बदलाव हो। जिस तरह सतहत्तर में, जिस तरह सतहत्तर में इंदिरा जी के खिलाफ, इमरजेंसी के खिलाफ एक आंदोलन में सब लोग जुटे थे, आज वही इमरजेंसी कहीं ना कहीं है। आज संवैधानिक संस्थाएं और देश का लोकतंत्र जो खतरे में है, इसको लेकर लोकदल चाहता है कि सतहत्तर जैसी क्रांति दोबारा आए और उस क्रांति में देश में एक नया विकल्प बने, वरना देश का हाल बहुत बुरा हो जाएगा। और उसी कड़ी में लोकदल इंडिया गठबंधन के साथ है।
लेकिन बात करें आरएलडी के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं चौधरी जयंत चौधरी, वो ये कहते हैं कि भारतीय जनता पार्टी किसानों के साथ वर्क कर रही है और सबसे बड़ी बात ये, भारत रत्न जब चौधरी चरण सिंह को जब मिल जाता है उसके बाद ये भारतीय जनता पार्टी के साथ जाने की बात होती है, आप क्यों नहीं चले गए?
देखिए, बड़ा अजीब सवाल है। शायद जयंत जी ना तो चौधरी चरण सिंह जी को जानते हैं, ना उनकी आइडियोलॉजी को जानते हैं। जयंत जी 2009 तक अमेरिका के नागरिक थे, वो देश के नागरिक ही नहीं थे। 2009 में चुनाव लड़ने के लिए उनको लोकसभा पहुंचने के लिए भारत की नागरिकता लेनी पड़ी। सवाल इस बात का है कि भारत रत्न को चौधरी साहब के आगे अगर देखा जाए तो चौधरी साहब का कद भारत रत्न से कहीं ऊंचा है। चौधरी साहब करोड़ों किसानों के दिलों में बसते हैं, आस्था है चौधरी साहब की किसानों की, किसानों की चौधरी साहब के प्रति। भारत रत्न दिया, बहुत अच्छी बात है, धन्यवाद हम केंद्र सरकार को हमने भी दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उनके साथ जाके खड़े हो जाएं जिन्होंने 800 किसानों की जान ले ली, जिनके हाथ 800 किसानों से ज़्यादा हत्या में सने हैं। आज दो किसान मारे गए शंभू बॉर्डर पे और हरियाणा के बॉर्डर को एक इस तरह बना रखा है। तो आज आप उनके साथ जाके खड़े हैं जिनके किसानों के हाथ हत्या में रंगे हैं। आप कौन सी आइडियोलॉजी की बात कर रहे हैं? आज हम कहना चाहेंगे जयंत जी आपने अपने दादा को चौधरी साहब को नहीं जाना। अगर आज चौधरी साहब होते तो वो अगर कहीं होते तो वो ऐसे 800 किसानों से हत्या के वालों से कभी भारत रत्न नहीं लेते। भारत रत्न को ठुकरा देते चौधरी साहब और ये कहते किसानों का हक दो, एमएसपी का दाम दो, किसानों को उनके पैरों पर खड़ा करो, किसानों के कर्जे माफ करो। आज जरूरत इस बात की है, भारत रत्न देकर वोट बैंक नहीं खरीद सकती भारतीय जनता पार्टी। आज भारत रत्न को जिस तरह से करा जा रहा है, चौधरी साहब का कद भारत रत्न से कहीं ऊंचा है। जयंत जी ने जो कुछ करा वो सिर्फ एक सत्ता का उनका प्रलोभन दिखा सकता है, क्योंकि वो 2009 में ही सांसद बन पाए थे भारतीय जनता पार्टी के साथ। उसके अलावा वो 14 और 19 में सांसद नहीं बन पाए गठबंधन के साथ। उनको शायद जैसा सतपाल जी मलिक साहब ने कहा कि वो संघर्ष नहीं करना चाहते, वो नहीं चाहते कि संघर्ष करें, वो आसान रास्ते राजनीति चाहते हैं, वो चाहते हैं केंद्र में मंत्री बन जाएं दो चार एमपी के साथ में। तो हम तो चाहते हैं कि भाई आप, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, आप अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ आप एक ही बार एमपी बने थे, आप जाना चाहते हैं आप जाइए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम वहां जाकर ये मत कहिए कि मोदी की आइडियोलॉजी चौधरी साहब की आइडियोलॉजी से मैच करती है। जैन जी, आप चौधरी साहब की आइडियोलॉजी और चौधरी साहब को पहले समझिए। आप एक नकली लोकदल चला रहे हैं जो कल्पनाथ राय मऊ वाले सांसद थे उन्होंने बनाया था, वो चौधरी साहब का दल नहीं है, ना चौधरी साहब की नीति आपके पास है, ना चौधरी साहब का दल आपके पास है। इस तरह चौधरी साहब को बेचना बंद करिए। चौधरी साहब देश के किसानों में बसते हैं और हम तो भारतीय जनता पार्टी से भी सलाह देंगे कि भाई इनकी थोड़ी सी इज्जत करो, चौधरी साहब के नाती हैं, इन्हें कम से कम चार पाँच सीटें दे दो। इस तरह दो सीट दोगे तो हमें भी अच्छा नहीं लग रहा कि आप जयंत जी का अपमान कर रहे हो। तो आज जयंत जी को जिस तरह से गए हैं ये बहुत बड़े शर्म की बात है। ऐसे समय में जब किसान आंदोलन चल रहा है और जयंत चौधरी जो एक चौधरी चरण सिंह के नाती कहलाते हैं वो ऐसे समय में गए हैं। लेकिन हम बताना चाहेंगे कि जयंत जी पारिवारिक से नाती हो सकते हैं। एक बार चुनाव आयोग ने निर्णय दिया था, मैं आपको बताना चाहूँगा, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में अजीत सिंह जी को जब तीन बेंचों की चुनाव आयोग की बैठी और अजीत सिंह इसी लोकदल के अध्यक्ष बनना चाहते थे तो चुनाव आयोग ने मना कर दिया और उनका निर्णय था अजीत सिंह जी आप चौधरी साहब की संपत्ति के वारिस हो सकते हैं, आप राजनीतिक वारिस नहीं हैं। जब उनको लोकदल नहीं मिला तो वो एक नकली लोकदल, राष्ट्रीय लोकदल चला रहे हैं और लोगों को बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं। और आज वो नकली लोकदल वहाँ गया है जो जयराम रमेश जी ने कहा है, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। किसान नौजवान पूरी तरह इंडिया गठबंधन के साथ है और हम उनके साथ पूरी तरह कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं।
जाटलैंड की बात होती है, जाटलैंड एक बड़ा वोट बैंक है जिसने 2022 का विधानसभा चुनाव हुआ, समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में थी आरएलडी, भर भर करके वोट दिया। लेकिन जाटलैंड की अगर बात करें, जाट वोटर्स की बात करें तो वो काफ़ी स्टड रहते हैं और हमेशा से उन्होंने किसानों के पक्ष में और किसानों के साथ जो राज्य, किसानों के फेवर में जो राजनीतिज्ञ रहा है उसको हमेशा सपोर्ट किया है। इस समय क्या विकल्प देख रहे हैं, क्योंकि जाटलैंड की राजनीति आप भी करते हैं।
देखिए, जाट जो है, चौधरी साहब ने हमें एक बात सिखाई थी, जाट किसान ही हम तो कहते हैं, किसान ही चौधरी साहब का वोट था, जाट तो हम लोग थे।
सब पूरा पश्चिम में जाट ज़्यादा रहता है, हरियाणा में भी जाट ज़्यादा है, पूरब में कहीं यादव है, कहीं अलग अलग, कहीं कुर्मी है, ये सब पिछड़े लोग हैं। और हम लोगों को चौधरी साहब ने एक ही बात सिखाई थी और वो कहा था सत्ता के खिलाफ खड़े होना, सत्ता से संघर्ष करना। हम लोग विपक्ष की राजनीति ज़्यादा करते हैं, हम सत्ता में बहुत कम रहे, लेकिन हमने विपक्ष की राजनीति करी। और हमारा आज जो पश्चिम का जाट है वो पूरी तरह आप समझिए कि कि वो पश्चिम का किसान, पश्चिम का पूरा uttar pradesh का किसान अगर हम कहने, लेकिन खास तौर से आपने जाटलैंड की बात करी, पश्चिम का किसान पूरी तरह भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है। आज जयंत जी गए, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे नहीं लगता कि दो परसेंट किसान भी उनके साथ जाएगा, दो परसेंट वोट बैंक भी उनके साथ जाएगा, क्योंकि हमारा किसान आज किसान आंदोलन के साथ है, हमारा किसान आज देश में एमएसपी की मांग कर रहा है, हमारा किसान आज देश में अपने हकों की बात कर रहा है और लोकदल उनके साथ ये बात कर रहा है कि किसानों को हक चाहिए, खैरात नहीं चाहिए। आज हम लोकदल से कह रहे हैं, केंद्र सरकार से कहते हैं कि आप छः हज़ार रुपये बांटते हो, आप कहते हो आपने अस्सी करोड़ मकान वो दे दिया, अस्सी करोड़ को फ्री अनाज दे दिया, इतने वो दे दिया, दस करोड़ आवास दे दिए। अरे भाई भारतीय जनता पार्टी के लोगों, ये क्या आपने अपने घर से बांटे हैं? ये जनता के टैक्स के पैसे से बांटे हैं। आप इस तरह की खैरात बांटना बंद कर दो। किसान को एक खैरात नहीं चाहिए, किसान को छः हज़ार रुपये नहीं चाहिए। आप एमएसपी का कानून लागू करो, आप एमएसपी को महंगाई के हिसाब से किसान को फसल का दाम मिले तो आज देश का किसान और लोकदल मोदी को गारंटी देता है कि आप हमें किसानों को एमएसपी का दाम दो, किसान केंद्र सरकार को छह हजार रुपये महीना दे साल देगा, किसान आपको छह हजार रुपये साल देगा। किसान को हक चाहिए, खैरात नहीं चाहिए। आज हक की लड़ाई है और लोकदल किसानों की इस लड़ाई में पूरी तरह साथ है। और किसानों को जो सोच भी नहीं सकते, लोकदल तो किसानों के दिलों में बसता है। और पश्चिम का पूरा का पूरा जाटलैंड, पूरे का पूरा जो एक चौधरी साहब का समीकरण था, आज पूरे का पूरा समीकरण इंडिया गठबंधन के साथ है। और आने वाले चुनाव में आप देखिएगा कि एक तरफ इंडिया गठबंधन की क्या क्या क्रांति आएगी जब चुनाव चलेगा, और ये सब ये सब हवा में उड़ जाएंगे। जो आज चार सौ सीट कह रहे हैं, ये सब हवा में उड़ेंगे आने वाले समय में। आज वो माहौल बनने वाला है इस देश में।
एक एक बात और, एक बात और, इतना समय क्यों लगा दिया गठबंधन में आने में? क्योंकि लगातार बातें हो रही थी, जो जो घटक दल हैं या जितने भी दल हैं हमारे साथ आकर के जुड़ सकते हैं, इंडिया अलायंस में आ सकते हैं, लगातार बातें हो रही थी, समय काफ़ी लगा दिया, लोकसभा चुनाव काफ़ी नज़दीक है।
देखिए, ऐसा नहीं है समय लगा दिया। हमने जब पिछला किसान आंदोलन हुआ तो ग्यारह महीने हम लोग चूंकि राजनीतिक हैं, राजनीतिक नहीं बैठ सकते, तो हम पंचायत संगठन के नाते हम पूरे के पूरे उसमें बैठे आपके किसान आंदोलन में गाजीपुर बॉर्डर पे हमारा वो रहा। और हम लोगों ने एक बात कही, अडानी अंबानी की जागीर नहीं, ये हिंदुस्तान हमारा है। और वो इसलिए कही क्योंकि हमारे नेता चौधरी चरण सिंह ने एक ज़माने में कहते थे, टाटा बिरला की जागीर नहीं, ये हिंदुस्तान हमारा है। इतने साल में चौधरी चरण सिंह से अब तक कुछ नहीं बदला, सिर्फ टाटा बिरला की जगह अडानी अंबानी का नाम हो गया।
तो हम तो हमेशा से विपक्ष की राजनीति कर रहे हैं, हम हमेशा से किसानों की राजनीति कर रहे हैं। हाँ, कुछ नकली लोग अपना जिस तरह से माहौल बना रहे थे तो हमने कहा चलिए अच्छा ही कर रहे हैं, लेकिन हम इंडिया गठबंधन और विपक्ष से कभी दूर नहीं थे, हम तब भी साथ थे। लेकिन आज हम खुलकर तब साथ आए हैं जब लोकदल को बदनाम किया जा रहा है, चौधरी चरण सिंह को बदनाम किया जा रहा है और कहा जा रहा है चौधरी चरण सिंह की आइडियोलॉजी मोदी में दिखाई देती है। तो भाई आज लोकदल कहता है चौधरी चरण सिंह कहाँ और मोदी कहाँ, एक कॉरपोरेट की सरकार चलाने वाले, अडानी अंबानी की सरकार चलाने वाले मोदी जी, और एक चौधरी चरण सिंह जो कभी कॉरपोरेट के साथ नहीं रहे, जो हमेशा कहते थे कि मैं किसान जिस दिन किस कॉरपोरेट से चंदा ले लूंगा उस दिन मुझे इनका काम करना पड़ेगा। वो किसानों से चंदा लेते थे, आम आदमी से चंदा लेते थे। तो आज उस समय जब जब इस तरह की बातें होने लगी तो आज लोकदल खुल के आया और कह रहा है कि हम इंडिया गठबंधन के साथ हैं। ये नकली लोकदल वालों ने बहुत दिन बदनाम कर लिया चौधरी चरण सिंह और लोकदल के नाम को। आज असली लोकदल और चौधरी चरण सिंह का लोकदल, किसान का लोकदल, इस देश के मजदूर का लोकदल, आम आदमी का लोकदल पूरी तरह इंडिया गठबंधन के साथ है और वो गठबंधन को वो फायदा देगा, चाहे हरियाणा में देवीलाल जी हो हमारे नेता, चाहे बिहार में कर्पूरी ठाकुर हो हमारे नेता, जिनके नाम पे आज भारत रत्न देके भारतीय जनता पार्टी सोच रही है कि वोट ले लेगी, पर वो भूल रही है कि कर्पूरी ठाकुर लोकदल से मुख्यमंत्री बनाते हैं सबसे पहले चौधरी चरण सिंह ने। तो बिहार हो, चाहे हरियाणा हो, चाहे राजस्थान हो, चाहे uttar pradesh हो, लोकदल पूरी तरह क्रांति लाएगा और लोकदल क्रांति लाके इंडिया गठबंधन को वो जीत जिताएगा जो सतहत्तर वाली क्रांति दोबारा आएगी।
लेकिन अभी तक के सीटों को लेकर कोई भी बात नहीं हुई, ना कुछ भी अभी क्लियर हुआ। अलायंस में ज्वाइन तो किया लेकिन सीटों को लेकर अभी कोई क्लियरिटी नहीं है।
देखिए, चुनाव लड़ना, सीट लड़ना ये बहुत छोटी बात है। आज कोई बात ये नहीं है कि कौन किस सीट पे लड़ेगा। आज मैं कहना चाहूँगा राहुल जी भी कहीं ना कहीं बहुत हद तक कुर्बानी कर रहे हैं, जहाँ जहाँ जा रहे हैं, जो जितनी सीट मांग रहा है दे रहे हैं कि जितनी सीट चाहिए ले लो। आज कोई सीटों का सवाल नहीं हो रहा, सवाल आज इस देश को बचाने का हो रहा है, सवाल आज लोकतंत्र को बचाने का हो रहा है, सवाल आज नौजवान के भविष्य को बचाने का हो रहा है। क्योंकि अगर इस देश में चौबीस में सरकार बन गई तो भाई ये भारत बहुत ज़्यादा एक तरह से कहेंगे तो नॉर्थ कोरिया, चाइना और रशिया बनने में इसे बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। देश का लोकतंत्र एक तरह से पूरी तरह, जिस तरह चुनाव आयोग को दो एक की मेजोरिटी से लिया गया, एक तरह चुनाव आयोग जैसी संवैधानिक संस्था को बर्बाद कर दिया गया, मीडिया आज स्वतंत्र नहीं बचा है, आज पूरी तरह मीडिया पर कब्जा कर लिया गया, सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट से लेकर जज अपनी कहते हैं कि हम स्वतंत्र नहीं हैं। तो आज देश में संवैधानिक संस्थाएं जब खतरे में हों तो ऐसे समय में लोकतंत्र बचाने की ज़रूरत है, ऐसे समय में देश बचाने की जरूरत है और हम इस देश का लोकतंत्र और देश बचाने की लड़ाई में इंडिया गठबंधन के साथ खड़े हैं। कहाँ लड़ेंगे, क्या लड़ेंगे, बहुत छोटा प्रश्न है, इसका कोई अहमियत नहीं है।
एक बात और, देश भर का किसान इस समय आपको देख रहा है, शंभू बॉर्डर पे क्या कुछ हो रहा है बीती तेरह फरवरी 2024 से कहीं नहीं छुपा है। इंटरनेशनल मीडिया हो, देश की मीडिया हो, हर कोई देख रहा है, हर कोई दिखा रहा है। उन किसानों के लिए क्या कहेंगे, क्योंकि लगभग पांच किसानों की मृत्यु हो जाती है, एक सीधी गोली लग के मृत्यु होती है, ये सब आरोप लगे और सौ से ऊपर किसान घायल हैं।
जी बड़ा दुख का विषय है कि वो किसान इस देश को जो अन्न खिलाता है, जिसकी बात कभी मोदी जी 2011 में जब वो कॉरपोरेट कमेटी के चेयरमैन थे कहते थे एमएसपी कानून, आज वो किसान जब आंदोलन खत्म हुआ था पिछले दो साल पहले, तब केंद्र सरकार ने वादा किया कि हम इसको कानून बनाएंगे, और आज कानून नहीं बना रहा है। और आज कानून नहीं बन रहा तो देश का किसान जब आ रहा है तो कभी उसको खालिस्तानी, कभी आतंकवादी और पता नहीं किन किन नामों से नाम लेकर बदनाम किया जाता है। लेकिन हम किसान को कहना चाहते हैं कि किसान की लड़ाई जो है वो लोकदल की लड़ाई है और लोकदल किसान की लड़ाई में पहले से ही है। आज पश्चिम में हमारे होर्डिंग लगते हैं, एमएसपी नहीं तो वोट नहीं। तो जो लड़ाई आज किसान लड़ रहे हैं, हम तो शुरू से कह रहे हैं कि एमएसपी का कानून किसान को मिलना चाहिए। हम तो शुरू से कह रहे हैं कि किसान के कर्जे माफ होने चाहिए, किसान को उसका हक मिलना चाहिए, किसान को खैरात नहीं चाहिए छह हज़ार रुपये की, किसान को फसल का दाम चाहिए। और जिस दिन किसान को फसल का दाम मिल जाएगा उस दिन किसान अपना घर भी बनवा लेगा, शौचालय भी बनवा लेगा, गैस भी खरीद लेगा और मोदी जी की या केंद्र में जो भी सरकार बनेगी उसे छह हजार रुपये साल दे देगा। तो किसान को आज ये सब नहीं, सिर्फ एमएसपी का कानून चाहिए। हम किसानों की जो लड़ाई है, संघर्ष है, उसमें पूरी तरह साथ हैं। हम दो साल पहले भी पूरी तरह ग्यारह महीने किसानों के आंदोलन में साथ थे, आज भी हम उनके साथ हैं। और हम तो कहना चाहेंगे आपके माध्यम से कि वो दुष्यंत चौटाला जो हरियाणा की सरकार में बैठ के आज उन पर गोलियां चला रहे हैं, अत्याचार कर रहे हैं, वो भूल रहे हैं कि वो देवीलाल जी के नाती हैं, वो भूल रहे हैं कि देवीलाल जी लोकदल के नेता थे, दुष्यंत चौटाला के नेता नहीं थे। और आज इसका कारण है कि आज वहां पर किसानों पर अत्याचार हो रहा है। तो किसानों पर जो अत्याचार हो रहा है, जिस तरह का हो रहा है, ये देश का लोकतंत्र, देश का पूरा पूरा का पूरा जनता देख रही है। और ये किसानों की लड़ाई नहीं है। मैं आपको ये भी कहना चाहूंगा कि ये लड़ाई आम जनता की है। ये लड़ाई क्या है? ये लड़ाई किसान अपना अपना जैसा भी होगा खाना खा लेगा, उसको दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ये कॉरपोरेट की सरकार 2024 में आ गई तो वो तीन काले कानून वापस से आएंगे, घूम फिर के अलग रूप में आएंगे। और जिस दिन अडानी अंबानी का इन पर कब्जा हो जाएगा खेती पर, उस दिन आज आप आज आप जैसे सेब खरीदते हैं तो आपको 50% सेबों पे आपको देखोगे अडानी का स्टिकर मिलेगा और एक आम आदमी की सेब नहीं खरीद सकता। आने वाले समय में जिस दिन अडानी के गोदामों में पानीपत और पूरे देश में जो बने हैं अनाज रखा जाएगा, खेती की जमीन पूरी तरह से जब मंडियां खत्म हो जाएंगी तो किसान की मजबूरी होगी इनको बेचना। उस दिन आप आम मतदाता को, जो आम शहरों में हमारा जो हमारे बच्चे जो आज नौकरी कर रहे हैं, शहरों में रह रहे हैं, उनको उस दिन गेहूं शायद हो सकता है दो सौ रुपये किलो अडानी बेचे और चावल चार सौ रुपये किलो बेचे। ये आम आदमी की लड़ाई है, ये किसान की लड़ाई नहीं है। ये आम आदमी की लड़ाई है कि आज किसान के साथ में आम आदमी की लड़ाई है और इस आम आदमी की लड़ाई में किसान लड़ रहा है और लोकदल पूरी तरह साथ है। एमएसपी का कानून हम आपको कहते हैं कि जिस दिन हमारे INDIA गठबंधन की सरकार आएगी 24 घंटे के अंदर लागू करके दिया जाएगा। ये हमारा आपसे वादा है। इनकी हिम्मत हो तो करके दिखा दें और नहीं करके दिखाएंगे तो ये साफ ही हो रहे हैं। लेकिन INDIA गठबंधन की सरकार जिस दिन आएगी मात्र 24 घंटे के अंदर देश के किसान को एमएसपी का कानून लागू करके दिया जाएगा।
प्रश्न को आपने छोटा कह दिया, लेकिन चार सीटों पर बात हो रही है, राजनीतिक गलियारों में चर्चा, इंडिया अलायंस में चर्चा, चार सीटों को लेकर के आपने बात की है। अलीगढ़ की बात हो रही है, मथुरा की बात हो रही है, बिजनौर की बात हो रही है और नोएडा की बात नहीं हुई आपसे?
बात हो रही है, बात देखिए, ये कोई, मैंने आपको पहले भी कहा, देखिए हम हर राजनीतिक दल कुछ ना कुछ चाहता है, चुनाव लड़के संसद में हर राजनीतिक दल के लोग चाहते हैं। उन्होंने पूछा, हमने अपनी बात बताई, लेकिन ऐसा नहीं है कि हमने बात बताई, हमारा कोई दबाव नहीं है, हमारी कोई वो नहीं है जिस तरह से आप कहें कि हमारा कोई ब्लैकमेलिंग है या दबाव है। हम खुले मन से उनके साथ हैं, हम खुले मन से उनको साथ दे रहे हैं, हम खुले मन से उनको हरियाणा में देवीलाल जी वाली जगह पर साथ दे रहे हैं, हम कर्पूरी ठाकुर जी वाली जगह पर साथ दे रहे हैं, हम पूरे uttar pradesh में साथ दे रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा, आजमगढ़ जहाँ से आप अभी कुछ समाजवादी पार्टी के भी एमपी रहे हैं, आजमगढ़ में चौधरी चरण सिंह की पूजा होती थी। चौधरी जहाँ गुड्डू जमाली, चौधरी चरण सिंह बागपत से चुनाव लड़ते थे, लेकिन आजमगढ़ में चौधरी साहब की पूजा होती थी।
अभी गुड्डू जमाली ने ज्वाइन भी किया है।
एक जमाने में चौदह में से नौ एमएलए इसी लोकदल के आजमगढ़ में आते थे, और चूंकि जो नकली लोकदल आज चल रहा है उसको जो बनाने वाले थे वो आजमगढ़ के नेता कल्पनाथ राय, जो कांग्रेस से सांसद थे, उन्होंने बनाया था। और इसलिए बनाया था कि कांग्रेस से उनका कुछ विवाद चल रहा था, तो उन्हें लोकदल के नाम से एक नकली लोकदल बना लिया था, राष्ट्रीय लोकदल। वो उनका देहांत हो गया, वो नहीं चला पाए, जिसे आज जयंत जी चला रहे हैं। तो आज पूरे के पूरे देश में लोकदल होता था, चाहे आजमगढ़ हो, चाहे मऊ हो, चाहे बलिया हो, चाहे गोरखपुर हो, ये पूरे का पूरा लोकदल की बेल्ट है, पश्चिम uttar pradesh लोकदल की बेल्ट है। और बहुत बड़ा फायदा इंडिया गठबंधन को लोकदल के नाम से होगा, चौधरी चरण सिंह के साथ में होगा। और चौधरी चरण सिंह का आशीर्वाद आज इंडिया गठबंधन पे है, अखिलेश जी पे है। आप भी आगे बढ़िए, जिस तरह से आपको भी प्रताड़ित किया जा रहा है, लोकदल जो देख रहा है संवैधानिक संस्थाओं को तो पहले ही लगाया गया है, और ये एक जीत भी है, जिस तरह से नोटिस आ रहे हैं, ये जीत भी है आज विपक्ष के नेताओं की कि देश देख रहा है। आप जेल में चाहो जेल में बंद कर दो, इससे ज़्यादा तो कुछ नहीं करोगे ना, जेल में भी रह के जीत के आएंगे। आज हम कहते हैं आपसे, क्रांति आने वाली है इस चुनाव में, क्रांति आएगी और देखिएगा, सीट कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई कितनी सीट लेगा, कौन देगा नहीं देगा, आप हमें एक भी सीट मत दीजिए, फिर भी हम आपके साथ हैं, हम आपके कहते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो चौधरी सुनील सिंह जी को आप सुन रहे थे, लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। लगातार आप देख रहे हैं uttar pradesh की राजनीति में जबरदस्त उथल-पुथल है और इस समय भारत जोड़ो न्याय यात्रा जब से uttar pradesh में आई है तो कहीं ना कहीं चर्चाएं लोकदल की अब तेज होने लगी हैं। बात हो रही थी राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन में जाने की भारतीय जनता पार्टी के साथ, लेकिन लोकदल अब खुले मन से सामने आई है और आखिरी में कहा है कि बड़ी क्रांति आने वाली है, तो वो क्रांति क्या होगी उस पर भी चर्चा होगी। फिलहाल अभी खुले मन से आने की बात कर दी है, देखने वाली बात होगी आगे आने वाले समय में क्या कुछ होता है। जुड़े रहिएगा 4PM News Network के साथ, हर ग्राउंड से जुड़े हुए नेताओं के पास जाएगा 4PM News Network और जनता की आवाज़ बुलंद करेगा। जुड़े रहिएगा हमारे साथ और गुजारिश है वीडियो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करिएगा। मैं हूं क्षितिज कांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ। धन्यवाद।